ये देखिए गाइस, आप लोगों ने घर में पेटीकोट तो बहुत पहने होंगे, मगर इस तरह से पेटीकोट का यूज़ आप लोगों ने नहीं किया होगा। तो बहुत अमेजिंग अमेजिंग सी यूनिक सी ट्रिक एंड tricks लेकर के आए हैं। तो चलिए देख लेते हैं अपनी ट्रिक एंड tricks. तो हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra blog two M पर। तो ये देख सकते हैं गाइस, हम ले लेंगे अपना बंद गोभी। देखिए बंद गोभी को इस तरह से हम इस पन्नी में रखते हैं स्टोर करके, तो ये बहुत लंबे समय तक नहीं रख सकते, बहुत ज़्यादा आप दस आठ से दस दिन रख सकते हैं स्टोर करके। मगर आज जो तरीका हम बताने जा रहे हैं उसमें क्या होगा, आप बहुत अच्छे से स्टोर करके रख सकते हैं बंद गोभी को, क्योंकि बंद गोभी का सीज़न जाने वाला है और बंद गोभी आप कई जगह कई रेसिपियों में यूज़ करते हैं। तो इसको लगभग दो से तीन महीने तक आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए इस तरह से आप डंठल, ऊपर का डंठल का भाग आप हटा देंगे और इस तरह से गोल गोल करके इस डंठल के भाग को हम आसानी से निकाल देंगे। देखिए थोड़ा सा दिक्कत होगी निकालने में, मगर जब अगर आप ये निकाल देते हैं ना डंठल को, तो क्या होगा, आसानी से आप इसको दो से तीन महीने तक सुरक्षित रख सकते हैं अपने घर में। तो देखिए इस तरह से निकाल देंगे। चलिए देखते रहिए पूरा वीडियो। अगर नहीं इस तरह से निकाल पा रहे हैं तो एक तरीका और बताएंगे। देखिए इस तरह से आप ऊपर का तो भाग निकाल ही सकते हैं, जिस तरह से हम निकाल रहे हैं, ये देखिए निकल गया है डंठल इस तरह से, मगर अभी अंदर का डंठल नहीं निकला है। तो क्या करेंगे, इस तरह से चाकू से ही निकाल देंगे, निकाल पाएंगे उतना निकाल देंगे। अगर आप चाकू से भी नहीं निकाल पाते हैं तो अभी हम आपको आगे दिखाएंगे कि आप आसानी से कैसे ही इस डंठल का बिल्कुल डंठल निकाल सकते हैं। तो अभी देखिएगा इस तरह से बिल्कुल होल करना है हमको इसके अंदर जो इसका डंठल है, क्योंकि बंद गोभी हो या कोई भी गोभी हो, सबसे पहले डंठल से ही सड़ना शुरू होती है। ये देखिए आप छील चक्कू से नहीं निकाल पा रहे हैं, आप छिलनी ले लीजिए, क्योंकि छिलनी का भाग नुकीला होता है और बीच में गहराई होती है, दांत दिए रहते हैं, तो आसानी से आप इससे निकाल सकते हैं। तो देख सकते हैं सारा बंद गोभी खाली हो गया है, वहाँ पर डंठल सारा निकल गया है। तो अब हमें आगे करना क्या है आप देख ही सकते हैं। इस तरह से सारा निकाल देना है। अब ले लेना है एक टिश्यू पेपर इस तरह से और उसको पानी से भिगो लेंगे। तो देखिए ये भिगो लिया है पानी से। अब हम क्या करेंगे, इस टिश्यू पेपर को जहाँ से डंठल निकाला था बस वहीं पर ये भीगे हुए टिश्यू पेपर को इस तरह से रख देंगे। इससे क्या होगा, हमारी गोभी बिल्कुल नहीं सड़ेगी। आप दो से तीन महीने तक फ्रिज में, देखिए फ्रिज में ही रखना है गोभी को, बाहर नहीं निकाल कर रखना है। ऐसा नहीं है कि आप बाहर निकाल कर रख दें तब भी गोभी सही रहेगी, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा होगी अब। तो इसको आप फ्रिज में इस तरह से रख कर स्टोर कर सकते हैं लगभग दो से तीन महीने। तो आई होप ये ट्रिक बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिएगा। अब इसको पॉलीथीन में भी बंद करके रख देना है और पॉलीथीन में थोड़े थोड़े से होल्स बना देने हैं, जिसकी वजह से इसमें एयर बाहर निकलती रहे और अंदर जाती रहे। तो आई होप ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं। आ, पनीर होता है, पनीर हम जब ले कर आते हैं मार्केट से तो वो लोग क्या करते हैं, इस तरह से पनीर पन्नी में करके देते हैं, मगर आपको घर में लाना है, पनीर अच्छे लंबे समय तक अच्छा रहे, फ्रेश रहे, इसलिए पानी में इसको रखना है पनीर को। पानी में पूरा डिप कर दे पानी में और उसके बाद में आप फ्रिज में ही रखें पनीर को। तो जो हलवाई लोग भी यही करते हैं, पनीर को पानी में ही डालकर फ्रीजर में रखते हैं, जिससे कि लंबे समय तक पनीर सही रहे। तो आई होप ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी, काम की होगी। तो नेक्स्ट देख लेते हैं। देखिए, इस तरह के कम्बल यानी ब्लैंकेट होते हैं जो इस टाइम पर गर्मियाँ अब लगभग शुरू हो गई हैं तो कम्बल ओढ़ने का मन नहीं करता, हैवी हैवी कम्बल ओढ़ने का मन नहीं करता। तो क्या करेंगे, इस तरह से कम्बल को रोल कर लेंगे। देखिए बिल्कुल अच्छे से सिंपली रोल करेंगे, आप देख ही सकते हैं इस तरह से। ये देखिए, अब हम ले लेंगे एक पेटीकोट, ठीक है, नया ले लें या पुराना ले लें, अगर आप बिस्तर पर रखना चाहते हैं अपने इसको तो अपने जो बेड शीट होती है उसी से मैचिंग का ले लें। इस तरह से पेटीकोट उसी के मैचिंग मैचिंग का ले लेंगे ना, तो आप बिस्तर पर रख सकते हैं। तो देखिए उल्टा करके पेटीकोट को, पेटीकोट उल्टा ही रहने देंगे और इस तरह से आप उसकी नारा जो होता है उसमें कस के गांठ लगा देंगे। इस तरह से देखिए अच्छे से। देखिए हमारा सपोर्टर कोई है नहीं, इस वजह से हम वीडियो में हो सकता है कहीं कहीं पर ना आपको दिखता हो सही से, तो अभी आपको हम लास्ट में रख कर दिखा देंगे, तब आप समझ जाएंगे कि कैसे करना। तो देखिए उल्टा साइड में हमें गांठ लगा देनी है। अब जब हम पेटीकोट को सीधा करेंगे तो क्या होगा, गांठ जो होगी वो हमारी अंदर हो जाएगी। ये देखिए उल्टा करके इस पिलो को पहना देना है पेटीकोट को, ये देख सकते हैं। अब इसकी सारी सिलवटें एक साइड में कर लेंगे, मतलब जो प्लेटेज होती हैं उसको सही से कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से करते हुए सही करेंगे। अब ये हमारा बन करके तैयार हो जाएगा सनत। देखिए ऊपर जो पेटीकोट का लास्ट का ये भाग खुला होता है उसमें लगा देंगे रबड़ इस तरह से। देखिए इसी तरह से रबड़ लगा देंगे, ठीक है। अगर आप प्रॉपर बनाना चाहते हैं तो नीचे भी एक पलट दीजिए, पलट कर हुक लगा दीजिए, जिससे कि उसमें भी नारा बन जाएगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर हमने लगा दिया है रबड़, और रबड़ लगाने के बाद जो ये बचा हुआ पार्ट है इसी रबड़ में हम अच्छे से दबा देंगे। देखिए ये हमने हेयर बैंड, देखिए पतली सी रबड़ मत लीजिएगा जो टूट जाए जल्दी से, मजबूत रबड़ लीजिएगा। तो ये देखिए इस तरह से सनत बनकर तैयार हो गई है। देखिए जो बीच में हमने मैचिंग का लिया हुआ है, क्योंकि ये बीच में नीला नीला सा जो बना हुआ है बॉक्स टाइप का, उसी से मिलता जुलता है। तो देखिए आई होप हमारा ब्रेड बेड कितना अच्छा लग रहा है, तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। तो ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं लाइटर से रिलेटेड। लाइटर से रिलेटेड में पहले भी कई ट्रिक दिए हुए हैं। नेक्स्ट देख लीजिए, अगर आपका उन ट्रिकों के बावजूद लाइटर आपका सही नहीं होता है तो आप इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। लाइटर को अच्छे से एक टूथपिक्स के साथ, टूथपिक ले लें या फिर ईयरबड ले लें, ईयरबड ज़्यादा अच्छे से काम करता है, तो इस तरह से आप साफ़ कर देंगे तो आपका लाइटर अच्छे से वर्क करने लगेगा। देखिए क्योंकि लाइटर वगैरह में भी हम जानते नहीं हैं, बहुत सारी गंदगी अंदर भर जाती है, जिसकी वजह से पत्थर अच्छे से काम नहीं करते हैं, सीलन आ जाती है। तो इस तरह से साफ़ कर देंगे तो पत्थर अच्छे से काम करने लगेगा, तो आपका लाइटर चलने लगेगा। देखिए इसमें चलने लगा है, अच्छे से वर्क कर रहा है। ये देख सकते हैं अब ये वर्क करने लगा है लाइटर हमारा। तो I hope ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं, किसी भी सब्जी में या किसी भी कोई भी चीज़ में आपका अगर सब्जी में और ग्रेवी में हो जाता है आपका ऑयल ज़्यादा, तो एक बर्फ़ का क्यूब ले लीजिए और इस तरह से आप फिराते जाइए ऊपर ऊपर। देखिए फ़िलहाल इसमें तो हमारे ऑयल नहीं ज़्यादा है, मगर फिर भी आपको दिखा रहे हैं जो थोड़ा बहुत है भी ऑयल वो बर्फ़ के टुकड़ों पर ऊपर चिपक जा रहा है। तो जब भी आपकी सब्जी में ऑयल ज़्यादा हो जाए तो इस तरह से बर्फ़ की क्यूब्स को ऊपर घुमाएं और ऑयल बाहर आ जाएगा। I hope ये सारी ट्रिक एंड tricks आपको अच्छी लगी होंगी। तो अच्छी लगी तो please like, subscribe and share करिएगा। मिलते हैं next next day next video के साथ।